नमस्कार, आप देख रहे हैं Talash TV और मैं हूं आपके साथ सुनील कुमार। समाज में जो पिछड़ा वर्ग है obc, उसको लेकर के यहाँ के जो पिछड़ा वर्ग से संबंधित लोग हैं उन लोगों का एक अ, संस्था है पिछड़ा वर्ग obc एकता एवं अधिकार मंच, और उसका पलामू प्रमंडल, उसके पलामू प्रमंडल के कुछ सदस्य यहाँ पर जुटे हुए हैं और उनसे हम समझते हैं कि आखिर किस लिए यह प्रेस कॉन्फ्रेंस वो लोग कर रहे थे। तो सबसे पहले हम परिचित कराएंगे। अ, ये है अ, श्रवण कुमार। आप इनसे पूर्व में भी परिचित होंगे गढ़वा के लोग। ये पूर्व में गढ़वा के एसडीपीओ रह चुके हैं सदर के, और साथ ही साथ यहाँ पर वीरेंद्र शाह हैं और कुछ लोग उपस्थित हैं। समझने का प्रयास करते हैं कि आखिर ये जो कार्यक्रम करने वाले हैं वो किस चीज़ को लेकर कर रहे हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस का क्या उद्देश्य है?
प्रेस कॉन्फ्रेंस का मुख्य उद्देश्य है कि obc एकता अधिकार मंच के तहत हक और अधिकार की लड़ाई है, ताकि obc का जो चौरासी जाति पलामू प्रमंडल में है वो सबको एकत्रित कर करके उनका जो हक मारा गया है उस हक की लड़ाई है।
अच्छा, तो किस तरह की हक की बात कर रहे हैं, क्या चीज़ में दिक्कत हो गया है लोगों को?
पूर्व में बिहार में हमारा obc का 27 परसेंट आरक्षण था संयुक्त बिहार में, और अभी वर्तमान में झारखंड सरकार का जो नियोजन नीति बना है उसमें 24 जिला में से 13 जिला को obc का आरक्षण समाप्त कर दिया गया है और 11 जिला में ही अभी obc का आरक्षण है।
अच्छा, तो इसको लेकर के जब अपनी मांग रख रहे हैं तो क्या कार्यक्रम आप लोग का निर्धारित हो रहा है?
हम लोग का कार्यक्रम है कि 11 फरवरी 2024 को शिवाजी मैदान में हमारा ये महासम्मेलन है, जहां तमाम पलामू प्रमंडल के तमाम
हाँ, हम टोकना चाहें शायद शिवाजी में पहले था, फिर अब हाउसिंग की क्या कहाँ होना है ना?
चूंकि हमारी आबादी जो है पैंसठ प्रतिशत है और जिस तरह से हमारा लोगों में उत्साह है, obc पिछड़ा वर्ग जो समाज से, सरकार से, लोगों से प्रताड़ित है, उसमें इतना उबाल है, तूफान है, विस्फोट है कि वो चाहता है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में उपस्थित हो, और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में उपस्थित होने के कारण हमारा शिवाजी मैदान में जो पूर्व नियोजित कार्यक्रम था वो स्थल छोटा पड़ रहा था, इसलिए हाउसिंग कॉलोनी कॉलोनी मैदान बैरिया में हम लोग इस कार्यक्रम को शिफ्ट किए हैं।
तो हमारे दर्शक के जान जाए कि जो पहले कार्यक्रम होना था इनका शिवाजी मैदान में, वहाँ नहीं होकर के अब ये हाउसिंग कॉलोनी में, जैसा कि सर ने बताया, उस जगह पे होगा। साथ ही में यहाँ पर वीरेंद्र शाह हैं जो इसके एक सदस्य हैं। आ, बताना चाहिएगा आप लोगों का यह जो कार्यक्रम हो रहा है इसको लेकर के कुछ स्पेशल बात।
यह कार्यक्रम ऐतिहासिक कार्यक्रम होने जा रहा है और पूरे झारखंड के लिए गौरव की बात है कि obc एकता एवं अधिकार मंच के द्वारा प्रायोजित कार्यक्रम जो हो रहा है, इसमें हमारे obc के लोगों को अपनी बात रखने का एक मौका मिल रहा है सरकार के समक्ष। मैं बता देना चाहता हूं कि हमारा झारखंड जब से अलग हुआ है तब से हमारे लोग लगातार छले जा रहे हैं। हम लोग की मांग है कि जातीय जनगणना करा करके जिस तरह से बिहार में हुआ यहाँ भी हम लोग आरक्षण बढ़ाया जाए, अन्यथा जब तक यह नहीं बढ़ता है, यह तो एक मात्र झांकी है डाल्टनगंज में, इसके बाद पूरा पूरा बा, बाकी है कहानी हम लोग रांची तक जाएँगे मोराबादी तक जाएँगे और इस कार्यक्रम को पूरा आगे बढ़ा करके अपना हक अधिकार सरकार से लेने का काम करेंगे।
इस कार्यक्रम को लेकर रथ यात्रा टाइप का भी कुछ आप लोग चला रहे हैं जैसा न्यूज़ में खबर में हमें भी जैसी जानकारी है उसको लेकर अभी तक क्या प्रोग्रेस हुआ है?
ऐसा है कि जैसे कि हम लोग पूरे पलामू प्रमंडल में रथ यात्रा चला रहे हैं प्रखंड प्रखंड भ्रमण कर रहा है गांव-गांव तक हमारी रथ यात्रा जा रहा है। हम लोग देखें कि पूरे प्रमंडल से ऐसा उत्साह OBC भाइयों में पूरा एक जुटान हो रहे हैं। हमारी जितनी भी चौरासी पचासी जातियाँ हैं सब एक समूह एक बैनर एक झंडे के तले आने के लिए एकदम प्रमस हैं। और वो सारे शिवाजी मैदान में शिवाजी मैदान में जो हम लोग का पूरा कार्यक्रम था उसको वहाँ छोटा स्थल होने के कारण उस कार्यक्रम को हम लोग हाउसिंग कॉलोनी बैरिया में रखे हैं। वहाँ सब पूरे गांव प्रखंड पंचायत से जुटने के लिए सभी हमारे OBC भाई माताएं बहनें पूरे पलामू प्रमंडल से एकदम ललायत हैं। वहाँ आने के लिए पूरी जोरों शोर से तैयारी हो रही है। और मैं फिर भी अपील कर रहा हूँ, जहाँ हमारा प्रचार प्रसार नहीं जा सका है, जैसे कोई गांव हो गया, तो उन लोग सारे OBC भाई से मैं अपील करता हूँ, हजूरी विनती करता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ पलामू प्रमंडल के सभी OBC भाइयों बहनों से, युवाओं से, रोजगारों बेरोजगार भाई जो हमारे हैं जो बाहर चले जाते हैं उनसे भी अपील है कि आप आइए, जो बाहर काम करने गए हैं। और शिवाजी मैदान जो हमारा था वो कैंसिल हो गया है, हाउसिंग कॉलोनी जो है डाल्टनगंज वहाँ पे हमारा कार्यक्रम रखा गया है।
चलिए सर अब आपसे हमें जानना चाहे कि उस कार्यक्रम में आप लोग प्रमंडल के जो लोग हैं इसके जो संयोजक हुए या सदस्य हुए इसके अलावा क्या ऊपर से भी कुछ लोग आएंगे?
नहीं, हम लोग अपने स्तर से अपने ही OBC समाज के जो लोग हैं पलामू प्रमंडल के, वही लोग का ये मंच है। हम लोग किसी बाहर से किसी को नहीं बुला रहे हैं।
और क्या कहना चाहिएगा आप कुछ?
हम किनको बाहर से बुलाएं, जो स्थिति अभी का है, आप देख रहे हैं झारखंड में पक्ष हो या विपक्ष हो, हमारे OBC के भाई तो विधायक बन के जाते हैं और वहाँ, लेकिन वहां जाने के बाद अपनी आवाज बुलंद नहीं करते हैं। अगर सचमुच में वह OBC के विधायक हमारे हैं तो इस मुद्दे को लेकर के, जातीय जनगणना से लेकर आरक्षण को लेकर के अब तक जितने भी विधायक गए उनकी अगर बात सरकार नहीं सुनती है तो उनको इस्तीफा देकर इस बात सवाल पर बाहर आ जाना चाहिए था। जब वो सारे लोग नकारे हैं, अगर सचमुच में मेरे होते, हमारे होते, तो कहीं ना कहीं वो हमारे साथ होते, हमारा आरक्षण अब तक मिल गया होता। इस सबको आगाह किया जा रहा है कि आप अपनी बात को समाज के लिए लड़ो, नहीं तो ये समाज जो है आपको छोड़ करके आगे बढ़ने के लिए तैयार है।
जी सर, और कुछ बात अगर रह गया हो तो उसको कह दीजिए।
बात यह है कि ये हमारा OBC जो पिछड़ा एकता अधिकार मंच है, कोई राजनीतिक मंच नहीं है, ये सामाजिक संगठन है। और हमारा जो चौरासी पचासी जातियाँ जो हैं, जिसमें बारह मुस्लिम के हैं और बाकी हिंदू के हैं, आप किसी भी पार्टी से जुड़े हो, किसी भी धर्म से जुड़े हो, उससे हमारा कोई लेना देना नहीं है। आप बीजेपी में हो, आरजेडी में हो, जेएमएम में हो, कांग्रेस में हो, या समता में हो, या बसपा में है, किसी भी दल से है, आप दल का काम कीजिए, लेकिन दल से ऊपर हमारा समाज है जिसमें इतनी बड़ी, इसका बहुत बड़ा परिवार है, चौरासी जाति समूह का ये यह वर्ग है और इस वर्ग से जुड़े लोगों से अपील है कि आप किसी भी लोगों, किसी भी पार्टी में काम कीजिए, लेकिन अपने समुदाय, अपने वर्ग से जुड़ कर करके चट्टानी एकता का परिचय दीजिए और ग्यारह फरवरी को बैरिया में हाउसिंग कॉलोनी बैरिया में पहुंचकर अपनी चट्टानी एकता का परिचय दें।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। तो ये obc एकता एवं अधिकार मंच के पलामू प्रमंडल के सदस्य थे जो अपनी बात को रख रहे थे कि obc समाज को लेकर ये लोग कितना जाग जागरूक हैं और क्या कुछ करना चाह रहे हैं उसके लिए। और इसके लिए ये लोग जो प्रमंडल में जो कार्यक्रम करा रहे हैं वो ग्यारह फरवरी को निर्धारित है। अपील है लोगों से कि ये उस कार्यक्रम में अधिक से अधिक लोग आएँ और उस कार्यक्रम को सफल बनाएं, जैसा कि इन लोगों ने कहा है। अगर Talash TV का यह कार्यक्रम आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि अधिक से अधिक obc के लोगों तक या जो इसके इनके समर्थक हो उन तक यह बात पहुंच सके। बहुत बहुत धन्यवाद।